हलो मेरा नाम है संदेश और मुझे फुटबॉल खेलना बहुत पसंद है और पढ़ाई में भी मैं क्लास में सबसे आगे हूँ मुझे पापा की साथ मस्दी करना बहुत पसंद है और मम्मी संदेश अब करो बेटा मम्मी हमारा बहुत खयाल रखती है नमस्ते अंकल अरे टिंकु आओ भई आज क्या नया लाए हो ये देखे अंकल आज मैं नया फोन लाया हूँ ये है टिंकु भईया हमारी पड़ोसी टिंकु भईया बहुत टैक सेवी है मुझे कंप्यूटर से खाते हैं और मुबाइल पर बहुत सारे गेम भी खेलते हैं एक बाट तो हमने बहुत सारे गेम जीते थे मैं कल ही नया लैप्टोप लाया हूँ क्या तुम देखना चाहोगे संदेश अरे वा बया नया लैप्टोप मुझे भी देखना है ये तो बहुत ही अच्छा है हाँ भाया भाया याप क्या कर रहे हो भाया छोड़ो मुझे मुझे अच्छा नहीं लोग रहा भाया भाया प्लीज क्या हुआ संदेश बेटा तुम इतने चुपके हो चलना संदेश खेलने चलते हैं नई यार मेरा मन नहीं है संदेश बेटा क्या हुआ बेटा तुम आज भी स्कूल नहीं गए और ये क्या तुमने दूद भी नहीं दिया देखो अगर कोई बात है तुम मुझे बताओ मेरा प्यारा भाई अपनी दीदी को तो बता ही सकता है न दीदी दी वो वो टिंकु भाईया मुझे तो अपने बेटे की चिंता है उसे कैसे समझाओ कि ये उसकी घलती नहीं है मेरे एक फ्रेंड है समायरा कुछ दिन पहले शहर में उसने इस परश का एक कारक्रम किया था शायद वो जानते होगी हलो बच्चे ओं हलो नीडी अच्छा ये बताओ किस किस को पपी के साथ खेलना पसंद है मैं मैं मुझे भी मुझे भी आपने देखा होगा जब आप उसे सर पर हाथ लगाते हो या सहलाते हो तो उसे कैसा लगता है और जब आप उसे कसके पकड़ते हो तो वो कैसे आपसे दूर भागता है हाँ दीदी और एक बार तो पप्पी अपने मम्मी को बुला लाया था ठीक उसी तरह जब कोई हमें प्यार से या अपने पन से छूता है जिससे हमें अच्छा लगे तो वह सुरक्षत इसपाश कहलाता है और जब कोई हमें इस गलत तरीके से छूता है कि हमें बुरा या अजीब लगता है तो हमें कैसे पता लगेगा हमारे शरीर में चार ऐसी टचमिनों जगे होती है जहां कोई बिना वजे ना हमें छो सकता है और ना ही हम किसी को छो सकते है मू, छाती, दोनों पैरों के बीच में आगे की और और पीछे कमर के नीचे इन चार जगव पर हमें कोई नहीं छो सकता अगर हमें कोई इन चार जगव पर छोता है तो वो बैट टच है और इससे हमारे दिमाग में टच की घंटी बजनी चाहिए दिमाग की घंटी बजेगी? हां, जैसे अगर मैं आपको आपके मन पसंद खाने की चीज की जगव जो आपको पसंद नहीं है ऐसी चीज दे दू तो आपके मुह में टेस्ट की घंटी बजेगी अगर मैं आपके सौंग की जगव शूर यानि नॉइस सुनाओ तो आपके कान में टच की घंटी बजेगी और गर्म कढ़ाई और नर्म टैडी बियर को छूनी पर उंगली में टच की घंटी बजेगी जब इन सब की घंटी हमें बशती हैं तो हमें बैट टच की घंटी भी बजनी चाहिए हर टच पास आकर किया जाए ये ज़रूरी नहीं है अगर कोई हमें हमारे कपड़े उतारने पर मजबूर करे या हमारे सामने अपने निजी जगों को हाथ लगाए अपने मोबाइल, टैबलेट, कम्प्यूटर, लैप्टॉप पर कोई गंदी चीज दिखाता है या भेशता है तो वो भी बैट टच है अगर कोई ऐसा करे तो हमें बचना कैसे है तो ठीक उस पापी की तरह जोर से चिलाओ नो या नहीं या व्यक्ति से दूर तुरंत किसी सुरक्षित स्थान पर भाग जाओ और किसी ऐसे व्यक्ति को बताओ जिस पर तुम्हें सबसे जादा भरोसा हूँ और तब तक बताना है जब तक आपके बड़े आपकी बात न सुन ले और ध्यान रखे कि बुरा इस पर्ष लड़के यानि बॉइस के साथ भी हो सकता है और ज़रूरी नहीं कि बुरा इस पर्ष करने वाला आदमी यानि मेल ही हो ये किसी फीमील यानि महिला से भी आ सकता है और ये भी जरूरी नहीं कि बुरा इसपर्ष कोई अजनबी यानि स्ट्रेंजर ही करे ये हमारे किसी जान पहचान वाला, कोई पडोसी या रिष्टेदार भी कर सकता है पर अब हम क्या करें? अगर फिर भी समस्या का समाधान नहीं मिल पाए तो दस नौ आठ पर कॉल करें और दोशी को सजा दिलाएं याद रखें नौ गो टेल याद प्याद रखें याद नहीं मिल पाइड़ को सजा प्याद कर दोट परया ग्रें